नमश्कार आप देख रहे हैं पंजाब के इसरी लाइव और इस समयम खड़े में हैं फरिदाबाद के बीके ऑस्पिटल में जहां पर लोग वैक्सीन लगवाने के लिए पहुंचे में वैक्सीन लगवाने की सक्ट से सक्ट जो है वो लोगों को इसकी डेट में जोड़ भी ह क्योंकि केंदर सरकार राज्य सरकारे तमाम जो है वो बड़े बड़े परचार परशार कर रहे हैं कि इस करोना महमारी के दौर में वैक्सीन ही है कैसा उपाई है जो कि लोगों की जिंदगियों को बचा सकता है और उसी जिंदगी को बचाने के लिए देखिए लोग किस त अधिकत क्या है एक बार हम लोगों से जानने की कोशिश जरूर करेंगे कि आखर कितने समय से यहां पर खड़े हैं कितने देर से लोग इंतिजार कर रहे हैं किया नम भी आपका पुनित भाई कितनी तेर होगी हो गया तीन साथ चार गंटे सरकारे तो कह रही है कि लोगों घरों में जा करके गार्डियों बैठा करके वैक्सिन लगाई जाती है ऐसा कुछ नहीं है अनीश कितने देर होगी आपको धाई तीन घंटे हो यहीं पास में चार नंबर करोंगे हैं लेकिन किस तरीके कि यहां पर क्या दिक्क्त है लाइन भी बीच में कोई आता है गुसता है यहां सिस्टम सही नहीं है जान पहचान का आलें को घुसा ले रहे हैं और वैसे बंदे लाइन में खड़े हैं कुछ पता ही नहीं बढ़ी नहीं रही है कुछ बच्चे भी आए हैं अब क्या नाम है आपका संगीता है अग्जी टेस्ट कर लगातार जो है वो लोगों के अंदर इस बात को ले करके रोश है करोना की जो वैक्सीन है उसको लगवाने के लिए जिस तरीके से लोगों को कई अदर दिखाई दे रहें क्योंकि लोग वो बिना वजय यानि कि जो जानने पहचानने वाले होते उन लोगों को जो यह वो डारेक्ट अंट्री देदेते हैं और इसके बावजूद आप दूर तक देख सकते हैं कि लंबी कतार जो है वो यहां से देखने को मिल रही है देखे कितनी लंबी लाइन जो है वो यहां पर लगी विए अभी व्यक्सिन लगवाने लाइन लग रहे हैं चुट्टी लेगा हैं और क्या भाई यहां खड़े हैं अभी तो आस तो होगा नहीं वहां जाएंगे दूटित लग जाए कम कुछ पैसे मिल जाएंगे दो गंटे सब्सक्राइब जाएंगे दूख्री कर लेंगे और दो गंटे कुछ तो पैसे मिलेंगे यहां कोई आ जा रहा दूसर को शाए जा रहे हैं अब देखेंगे कहीं लापरवाही देखने को मिल रही हैं पर स्वास्ते भाग की टीमों की और लगातार जो है वो स्वास्ते करती है कि हर संभव प्रयास उन लोग का यह रहेगा कि स्वास्त सेवाई जो है वह अच्छी देपाएं लेकिन यहां पर जब जमीनी हकीकत हम लोग देखने के लिए पहुंचे तो आप साफ तोर से देख सकते हैं कि कितना लंबा समय लोग को इंतजार करना पड़ रहा है आखिरकार उनका जो समय है वो कहीं न कहीं बरबाद हो रहा है तो इसको लेकर के सुवास्त भाग की टीमों को जरूर कुछ न कुछ चोड़ दो है वो सकती दिखाने चाहिए और कहीं न कहीं इस तरीके के लापरवाल लोगों के लाव को इनकोई सकत कारवाई करनी चाहिए चाहिए झाल वोगों के लाभषाने वे एते हैं, खाल फोगों को इसकता हम भाइए शांच, जो राए करना चाहिए और को आँ